हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि bel optronic devices limited की ओर से दोस्तों यहाँ पर image intensifier tubes manufacturing plant के लिए कुछ वैकेंसी दोस्तों यहाँ पर निकाली गई है, जो कंट्रैक्ट बेसिस पर यहाँ पर निकाली गई है। देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा गया है कि जो bel optronic devices limited यानी कि BELOP दोस्तों जो है, ये एक सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जो कि ministry of defence government of India के अंडर में आता है। आगे यहाँ पर कौन सी जगह पर ये लोकेटेड है, E L thirty J block, Bhosari industrial area, Pune four double one zero two six. ठीक है, तो ये यहाँ पर लोकेशन बताई गई है दोस्तों कि कौन सी जगह पर ये जो प्लांट है image intensifier tubes manufacturing plant जो है, यहाँ के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर इनको यहाँ पर इंजीनियर्स की दोस्तों रिक्वायरमेंट है। इनिशियली यहाँ पर यानी सबसे पहले आपको एक साल के लिए यहाँ पर रखा जाएगा। जब आप डेट ऑफ ज्वाइनिंग, जब आप ज्वाइनिंग डेट जब, जब आपकी होगी तो ज्वाइनिंग डेट से आगे आपका वन ईयर तक आपको यहाँ पर रखा जाएगा और एक साल से आपका टेन्योर एक्सटेंड हो सकता है दो साल का, और मैक्सिमम दोस्तों तीन साल तक ये जो टेन्योर है आपका, जो टाइम है काम करने का, ये तीन साल तक एक्सटेंड हो सकता है। और ये डिपेंड करेगा कि प्रोजेक्ट को आ, मतलब रिक्वायरमेंट है, आ, अगर प्रोजेक्ट को रिक्वायरमेंट होगी तो आपका जो टेन्योर है उसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा और आपकी परफॉर्मेंस को भी देखा जाएगा। यानी एक साल या दो साल जो भी काम करने का आपका मौका, आपको मौका मिला है उसमें अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रही है दोस्तों कंपनी में, यानी ये जो यहाँ पर प्लांट है इस प्लांट में अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रही है तो आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो एक्सटेंड हो सकता है। ठीक है, नीचे यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर की यहाँ पर ये जो पोस्ट है दोस्तों, एक पोस्ट यहाँ पर इनकी ओर से निकाली गई है। रिक्वायरमेंट क्या चाहिए इनको, आपने बीई किया होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स ENTC। ठीक है, तो ये यहाँ पर रिक्वायरमेंट रहेगा, आपने बीई किया होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स से और आपकी जो एज है वो 30 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए दोस्तों। अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं इस पोस्ट के लिए, ये जो electronics engineer D and E है, अगर इस पोस्ट के लिए आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो पहले साल आपको पर मंथ तेईस हजार पांच सौ रुपया दिया जाएगा। दूसरा साल आपका स्टार्ट हो जाएगा तो पच्चीस हजार पांच सौ दिया जाएगा और तीसरा साल मान लीजिए आपका स्टार्ट हो गया तो सत्ताईस हजार पांच सौ रुपया आपको हर महीने दिया जाएगा।
इसी तरीके से नेक्स्ट यहाँ पर आप देख लीजिए, नेक्स्ट है दोस्तों मैकेनिकल इंजीनियर प्रोडक्शन की पोस्ट है। ये भी दोस्तों सिंगल पोस्ट है, एक ही पोस्ट है। इसके लिए डिग्री आपके पास होनी चाहिए बीई मैकेनिकल में। सेम दोस्तों 30 साल से ज्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए इस पोस्ट के लिए। और आगे जो आपकी सैलरी रहेगी वो भी यहाँ पर सेम रहेगी, देख सकते हो यहाँ पर पहले साल तेईस हजार पाँच सौ, दूसरे साल पच्चीस हजार पाँच सौ और तीसरे साल सत्ताईस हजार पाँच सौ रुपये मिलेगा हर महीने करके, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अब हम थोड़ा सा नीचे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देख लेंगे, क्योंकि अगर सारी चीजों को मैं कवर करने बैठ जाऊं तो यहाँ पर दोस्तों आधा घंटा लग जाएगा मेरे हिसाब से। तो इसलिए अब हम डायरेक्ट थोड़ा सा नीचे थोड़ा थोड़ा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देखेंगे। देख सकते हो दोस्तों जो आपकी बीई या फिर बीटेक डिग्री होनी चाहिए, ये दोस्तों किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट कॉलेज से अप्रूव्ड होनी चाहिए, ठीक है। और नंबर सेकंड, आपके 55% मार्क्स आपके डिग्री में होने चाहिए दोस्तों, अगर आप जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी से आते हैं। अगर आप एससी, एसटी और पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी से आते हैं तो ओनली अगर आप पास हुए हैं, आप, आ, मतलब पास क्लास आपकी है, तो दोस्तों आप यहाँ पर एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। Candidates have to compulsory attach, यानी आपको कंपलसरी जो है फाइनल डिग्री सर्टिफिकेट अटैच करनी एज ए प्रूफ कि भाई आपकी डिग्री जो है वो कंप्लीट हो गई है। ये एक प्रूफ रहता है, जब आप फाइनल डिग्री सर्टिफिकेट अटैच करोगे तो इनको ये लग, लग जाएगा कि जो आपकी डिग्री है वो कंप्लीट हो गई है दोस्तों, इसीलिए आपको ये अटैच करने के लिए बता रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज ये है दोस्तों कि जो एकेडमी, टीचिंग और रिसर्च वर्क का जो एक्सपीरियंस है ये यहाँ पर आता है एकेडमिक में, यानी ये काउंट नहीं किया जाएगा आपका जो जैसे होता है इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस, तो उस ये वाले एक्सपीरियंस को ये इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस में काउंट नहीं करेंगे। Work experience prior to completion of BE BTech will not be qualify as relevant post qualification experience, ठीक है। तो जैसे मान ले इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर मैकेनिकल में आपने इंजीनियरिंग की है, तो इस हिसाब से जो एक्सपीरियंस है आपका वो उन्हीं उसी लाइंस में होना चाहिए। किस लाइन में होना चाहिए अभी मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा दोस्तों। देख लीजिए दोस्तों, जो 30 साल आपकी अपर एज लिमिट बताई गई है, यानी 30 साल ज्यादा से ज्यादा एज लिमिट बताई गई है। इसके अलावा अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो एस सी एस टी, आपको रिलैक्सेशन एज में फर्दर यहाँ पर छूट जो है वो देखने को मिल जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो वो आप यहाँ पर देख लीजिएगा। इसके अलावा मेथड ऑफ सिलेक्शन क्या रहेगा, तो आपको रिटन टेस्ट के लिए ये बुलाएंगे। यहाँ पर ये जगह बताई गई है पुणे, पिंपरी चिंचवड पुणे जगह है दोस्तों। यहाँ पर ये रिटन टेस्ट के लिए आपको बुलाएंगे। रिटन टेस्ट में प्रोफेशनल नॉलेज का आपका टेस्ट रहेगा और या फिर जनरल एप्टीट्यूड का आपका टेस्ट रहेगा, ठीक है। और जो रिटन टेस्ट जिसका हो जाएगा फिर ये जो है आपको क्या करेंगे, only shortlisted candidate after written test, यानी रिटन टेस्ट के बाद जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको ये क्या करेंगे, इंटरव्यू के लिए दोस्तों बुलाएंगे। और इंटरव्यू के लिए किस तरीके से ये बुलाएंगे, जो भी आप यहाँ पर यानी फॉर्म पर जो भी ईमेल आईडी आप प्रोवाइड करेंगे दोस्तों, इसी ईमेल आईडी के जरिए आपसे जो भी कम्युनिकेशन होगा, जो भी बातचीत होगी नेक्स्ट, वो आपकी ईमेल के जरिए ही आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। जैसे दोस्तों आपके एडमिट कार्ड वगैरह होंगे तो उसकी जानकारी भी अगर कोई अपडेट इनकी ओर से आएगा तो वो आपको रजिस्टर्ड ईमेल के रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के जरिए आपको ये जानकारी मिल सकती है। तो इसलिए आप वैलिड ईमेल आईडी यहाँ पर आप डालिएगा। देखिए नेक्स्ट क्या लिखा है कि जो नेम्स हैं कैंडिडेट्स के, names of candidate for written test, interview and final selection will be notified. Written test, interview और फाइनल सिलेक्शन जो भी होगी उसके लिए जो कंपनी की वेबसाइट होगी दोस्तों यहाँ पर ये नोटिफाई कर देंगे इसके जरिए। जब आप दोस्तों रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो अपने खर्चे पर ही जाएंगे। Candidate who have applied in the past, अगर पहले से आपने अप्लाई किया है तो आपको यहाँ पर आ, मतलब दोबारा से अप्लाई करने की दोस्तों कोई भी नीड नहीं है। इंडियन नेशनल्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो भी कैंडिडेट बी या फिर बीटेक कंप्लीट नहीं किया है उन्होंने तो वो यहाँ पर अप्लाई नहीं करेंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर और भी कई सारी जानकारी मैं अभी आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको अप्लाई करना है। देखिए यहाँ पर लिखा क्या, क्या लिखा गया है कि जितनी भी कम्युनिकेशन है वो यहाँ पर ईमेल के जरिए, all communication will be done through email. तो ईमेल आईडी जो भी आप प्रोवाइड करेंगे उसी के जरिए दोस्तों जो भी कम्युनिकेशन होगी, जो भी बातचीत होगी उसी के जरिए होगी। इसलिए ईमेल आईडी आप ध्यान से दोस्तों करेक्ट जो है वो फिलअप करेंगे। Please note, admit card for written test, call for interview will not be sent by post. तो बाई पोस्ट जो है यहाँ पर कोई भी एडमिट कार्ड वगैरह जो है वो ये नहीं भेजने वाले हैं। ये सारे इनकी वेबसाइट के थ्रू ही आपको आ, मतलब जानकारी जो भी मिलेगी इनकी वेबसाइट के थ्रू ही आपको मिलेगी और आपने जो ईमेल आईडी प्रोवाइड की है उसी पर आपको सारी जानकारी मिलेगी दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा गया है, कैंडिडेट को यहाँ पर रिक्वायर्ड है, मतलब आपको क्या-क्या चीजें यहाँ पर अटैच करनी है, जो फॉर्म यहाँ पर फिलअप करना है उसमें आपको क्या-क्या आपके अपने डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं। देख लीजिए यहाँ पर दोस्तों, सबसे पहले passport, passport size photograph, passport size photograph आपको अटैच करना है।
एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर। उसके बाद जो डेट ऑफ बर्थ के लिए सर्टिफिकेट रहती है टेंथ क्लास की दोस्तों, वो आप अटैच करोगे। और जो डिग्री आपकी होगी जिस, जिसमें मतलब ये होगा कि भाई आपने, आपकी जो डिग्री है वो कंप्लीट होगी, जैसे फाइनल मार्क्स कार्ड रहता है उस पर आ, सारे के सारे दोस्तों रिकॉर्ड रहता है कि भाई आपकी जो डिग्री है वो कंप्लीट हो गई है, तो वो आप अटैच करोगे। 55% मार्क्स आपके होने चाहिए, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया दोस्तों। उसके बाद ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जो भी नीचे यहाँ पर बताए गए हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी कार्ड के लिए पैन कार्ड, पासपोर्ट या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, इलेक्शन कार्ड या फिर आधार कार्ड, इसमें से कोई एक आध आप अटैच करोगे। और इंटरेस्टेड कैंडिडेट, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं उनको एप्लीकेशन फॉर्मेट मिल जाएगा। यहाँ पर वेबसाइट बताई गई है, दो वेबसाइट हैं, दोनों में से किसी भी एक वेबसाइट पर जाकर आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिए दोस्तों। देख लीजिए W W W dot bel India dot in ये भी वेबसाइट है, या फिर B E L O P India dot in, W W W dot B E L O P India dot in, ठीक है। तो ये दो वेबसाइट है, दोनों में से किसी एक वेबसाइट पर आप चले जाइए दोस्तों। यहाँ पर फॉर्मेट मिलेगा, एप्लीकेशन फॉर्म का जो फॉर्मेट है वो आपको मिल जाएगा, आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद जो भी डॉक्यूमेंट मैंने आप, आपको बताया दोस्तों ऊपर, वो डॉक्यूमेंट आप एक बार देख लीजिए। वही डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करने हैं फॉर्म के साथ और आपको स्पीड पोस्ट कर देना है। कौन से वाले एड्रेस पर, तो देखिए यहाँ पर ये एड्रेस बताया गया है, manager H R bel optronic devices limited, E L thirty J block, Bhosari industrial area, Pune four double one zero four double one zero two six, ठीक है। ये एड्रेस है दोस्तों, इसी वाले एड्रेस पर आपको ये जो फॉर्म है ये सेंड कर देना है। और ये जो टाइम है, जो लास्ट डेट है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि application should reach above address, इस वाले एड्रेस पर आपका जो एप्लीकेशन है, जो फॉर्म है दोस्तों, वो पहुंचना चाहिए 20 दिसंबर 2023 तक, यानी इससे पहले पहले ही यहाँ पर ये पहुंच जाना चाहिए आपका फॉर्म। अगर डिले हो जाता है तो इसके लिए आप ही रेस्पॉन्सिबल होंगे, आप ही जिम्मेवार होंगे। ये देखिए यहाँ पर लिखा गया है, क्या लिखा गया है, application received after due date. ये जो ड्यू डेट है दोस्तों, इसके बाद अगर आपका जो एप्लीकेशन है वो इनको रिसीव होता है या फिर इनकम्प्लीट एप्लीकेशन होगा, यानी अच्छे तरीके से आपने फिलअप नहीं किया होगा, तो फिर कौन होगा रेस्पॉन्सिबल दोस्तों, जो BELOP, यानी ये रेस्पॉन्सिबल नहीं होंगे किसी भी पोस्टल या कोरियर डिले अगर हो जाता है तो ये किसी भी तरह से रेस्पॉन्सिबल नहीं होंगे, जिम्मेवार नहीं होंगे दोस्तों। इसके लिए आप खुद ही जिम्मेवार होंगे, ऐसा इन्होंने लिखा है दोस्तों। तो दोस्तों मैं होप करता हूं कि आपको ये सारी चीजें जो है ये क्लियर हो चुकी होंगी। पोस्टें बहुत ही कम हैं दोस्तों, दो ही पोस्टें हैं, लेकिन जो इंटरेस्टेड हैं, जिनकी क्वालिफिकेशन है, वो उन, वो अगर चाहे तो दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सो होप करता हूं दोस्तों आपको सारी चीजें जो हैं ये क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.